ये देखिए, लुक में कितना जबर्दस्त लग रहा है, खाने में बेदी टेश्टी है, और बनाना भी बहुती आसान है, ये हम तयार करेंगे गेहूं के आटे से, गेहूं के आटे का इतना जबर्दस्त नास्ता कि आप देखते ही बनाने दोड़े चले जाओगे, इतना टे लाजवावसा ये नास्ता है, साथ में हेल्दी भी है, तो चलिए देखना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं, इसके लिए हमने ले लिए एक परात, इसमें हम डालेंगे हाफ कफ सूजी, सूजी बारी एक मोटी जो भी आपके पास अब ले बालो, वो आप ले सकते हैं, अगर जादा मोटी है, तो उसको मिक्सी जार में पीछ लेना है, अब हम डाल देंगे इसमें दो कफ आटा, गेहू का आटा है, जिससे हम रोटी बनाते हैं, वो ही आटा है, तो कफ या फिर कोई कटूरी जो भी आप मेजरमेंट के लिए ले रहे हो, उसी के हिसाब से आपक तो यहां मैंने टू टेबल इस्पून गी डाल दिया है, गी को अच्छे से मिला लिए ज्यादा मौयन की जरत नहीं होती है, इसमें बस थोड़ा सा ही डालना है, जिससे कि यह सौफ्ट बने क्रिस्पी बने, तो यह देखिए यह मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है, दीरे दीरे पानी डालती जाओंगी, और इसका हमें एक डो तयार करना है, तो पहले मैं पूरा आटा है, उसको एकटा कर लेती हूँ, तो यह देखिए जो सारा आटा है, यह मैंने एकटा कर लिया है, अब हम इसको दो से तीन नट के लिए मसल लिए, तो फ्रेंड्स अगर हमारा वीडियो आप फर्स टाइम देख रहे हो, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, प्रेस्पी पसंद आए तो लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा सेयर करें, तो यह देखिए मैंने इसको दो से तीन नट मसल लिया है, अब हम इसको इस तरह से लिए और हम रख देंगे, आप चाहो तो कोई गीले कपड़े से भी डख सकते हो, या फिर कोई थाली प्लेट से भी डख सकते हो, तो 15-20 मिनेट के लिए हम इसको डख देंगे, अब हमने यह एक कडाई ले लिए, तब तक वो आटा सेट हो रहा है, जब तक हम इस्टपिंग बना ले था, थोड़ी देर भून लेंगे इसको हम, फ्लेम है वो हमें मीडियम कर लेनी है, तो यह देखे इस तरह से मैं इसको भून लूँगी, और अब हम इसमें डालेंगे अधरक लेसन का पेस्ट, मैं यहां मार्केट वाला डाल रही हूँ, आप चाहो तो गर का ही अधरक लेस में डाल दिया है, थोड़ी देर के लिए पका लिए, तो यह देखे यह हलके से पक चुके हैं, और आप हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले, तो यहां मैं डाल रही हूँ, लाल मिर्च पाउडर, थाप टीजपून मैंने लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है, बन फूर अथे दिया हैं, यहां मैंने दो आलो लिए थे, और उनको मैंने गरेट कर लिया थे, इसको मैंने दो के निचोड लिया था, इसका पानी, तो यह देखे यह मैं इसमें डाल दूँगी, आलो है ना फ्रेंट्स, वो आपको पहले से ही गरेट करके नहींรखना है, क्योंकि आ अगर आपने पहले से ही आलू को ग्रेट करके रखा तो आपका आलू है वो काला पड़ जाएगा इसलिए जब बना रहे हो तभी आपको ये आलू ग्रेट करना है या फिर आप ग्रेट पहले कर रहे हो तो उसको पानी में डाल के रखना है स्वाधन साथ डाल दिंगे हम इसम पकाना कब तक है जब तक कि यह आलू है यह सौफ्ट ना हो और यह हमें खुले में पकाना है क्योंकि अगर आपने यह डखके पकाया तो इसमें मौश्चर रहेगा तो इसलिए आपको यह खुले में पकाना है अब हम इसमें डाल दिंगे 1.5 टीश्पून गरम मसाला और अब हम इसमें डालेंगे 1.5 टीश्पून अमचूर पाउडर अगर अमचूर पाउडर नहीं है या पर डालना नहीं चाते तो आप इसकी जगे पर इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हो अब बस लास्ट में हमें कुछ सेकंड के लिए इसको हाई फ्लेम पर पका लेना है जिससे कि इसमें थोड़ा बहुत मौश्चर है वो निकल जाए अब हम इसकी फ्लेम है वो सलो कट दिंगे और यह मैंने लिया है जो आलू की भुजिया होती है वो ली है और इसको मैंने मिक्सिंग जार में दरदरा सा पीस लिया है अगर यह नहीं है तो जो नॉर्मल सेव आती है वो भी ले सकते हो तो यह देखिए यह मैंने इसमें डाल यह मैं तीन से चार टेबल इस्पून लिया था इस तरह से डाल के बनाईएगा फ्रेंट्स बहुत ही जबरदस टेस्ट आता है चटनी का तो यह देखिए अब हम इसको अच्छे से मिला लिए और यह हमने मिला लिया है और अब हम इसकी फ्लेम है वह आफ कर दिंगे क्योंकि ह हमारे जो इस्टपिंग है वह बनकर तयार हो गई है अब यह देखिए चैटनी है उसको हम साइड में रख दिंगे और यह हम आटा देख लेते हैं तो अब हम इसको मसल लिए यह कादमनट के लिए जिससे की आटा है वह अच्छे से चिकना हो जाए तो यह देखिए मैंने अब हमें इसकी लोईयां तोड़नी है तो लोई है वो हमें थोड़ी सी बड़ी तोड़नी है जैसे हम रोटी बनाते है तो रोटी से थोड़ी सी बड़ी तोड़नी है इसकी तो यह देखिए इस तरह से मैं इसके गोले बना कर तयार कर लूँगी यह देखिए इस तरह से तो इसी तरह से सारे जो आटा है उसके में गोले बना लूँगी तो इसके टोटल चार गोले बनकर तयार हुए हैं अब हम इसको बेल लिंगे तो इसको थोड़ा सा लंबाई में बेलना है ये देखिए अगर आपको जरात हो तो आप सुका आटा भी लगा सकते हो जैसे चिपक रहा है तो आप सुके आटा लगा के फिर इसको बेल सकते हो तो ये देखे मैं इसकी एकदम पतली सी रोटी बना लूँगी लेकिन रोटी हमें थोड़ी सी लंबाई में बनानी है तो ये देखे आपको मैं देखा देती हूँ इतना पतला है अब हम जो स्टपिंग बनाई थी न वो इस्टपिंग लिंगे और इसके बीच सेंटर में हमें इस तरह से स्प्रेड कर देना है सैड में हमें लगवक दो-दो इंच के आसपस में जगए चोड़नी है तो ये देखे मैं पूरे में मैंने स्प्रेड कर लिया है अब जो सैड में जगए रह गई है न उसको एक तरफ से उठाइगे और इस तरह से हमें इसमें लगा देना है जो हमारी चटनी है वो हमें कवर करनी है तो ये देखिए अच्छे से सेट कर देना है इसको अब दूसरी तरफ से उठाएंगे और उसको भी हम इस तरह से लग रख देंगे इसमें ये देखिए लेकिन चिपका देना अच्छे से है जिससे कि ये आप तलो तो ये छूटे नहीं तो ये देखिए अब हम इसको रोल बनाएंगे तो ये देखिए इस तरह से लिंगे और इस तरह से हलके हातों से इसका रोल सा बनाते हुए ले आना है ये देखिए और लास्ट में हम क्या करेंगे इस जगेपर हम लगाएंगे थोड़ा सा पानी जिसे कि ये जॉइंट है ये खुले नहीं तो ये देखें इस तरह से मैंने इसके उपर लगा लिया पानी और अब हमेंसे इस तरह से चिपका देंगे और ये देखिए अब हम क्या करेंगे अब हम लेंगे एक knife और उससे हमें बीच center में इसमें cut लगाना है तो ये देखिए आप देख सकते हो इस तरह से लेंगे और हलके हातों से cut लगाना है ये पूरा हमें काटना नहीं है लास्ट में हमें joint छोड़ना है तो ये देखिए इस अगर इदर उदर से कहीं से इसकी save खराब हो रही हो तो आप हातों से उसको adjust कर सकते हो तो ये देखिए आप हम इसको हलके आतों से दवा दिंगे आप चाहो तो बेलन से बेल भी सकते हो अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा हरादनिया लगा दूंगी ये देखिए इस तरह से क हैं उनको मैं बना कर तयार कर लूंगी बहुत ही इजी तरीका है और खाने में बेदी टेश्टी भी लगता है और बच्चों को जब डिफरेंट रैस्पी देखेगी न तो थोड़ी देर में ही सारे चट कर जाएंगे इतनी जबरदस्त हमारी ये रैस्पी बनकर तयार होग है अब हम इसको डालेंगे एक कैसे यह देखिया आप देख सकते हो जिदर ढ़ंडर की भो छो और जिखरते हो टोड़ी है घृप में आपका पर ऊपर ली है ऐसे हमने क्यों डाला क्योंकि अगर आप इसको सीदी साथ से डालते लो और फ mesmo vanilla चipर जो यह पड़तों में दिख रही है यह चैटनी निकलने के चांसे रहते हैं अगर आप उल्टा डालोगे ना तो आपकी चैटनी है वो कहीं भी नहीं जाएगी बिल्कुल नहीं निकलेगी तो यह देखिए यह हमारे सिक्कर हो गई है तयार बहुत ही जटपट बन जाता है फ्रेंड्स लुक में आप देखी सकते हों कितना जबर्दस्ट लग रहा है अब मैं इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर देती हूं तो यहां मैंने इस पर डाल दिया है रेड्च ली फ्लेक्स और अब मैं इस पर डाल दूंगी थोड़े से जो वाइट वाले तिल होते हैं वो तिल डाल दूंगी यह कलोंजी डाल दी है यह देखिये इस तरह से और आप इसके ऊपर सॉस बगेरा ही दाल सकते हो तो देख सकते हो फ्रेंडस लोक में कितनी जबड़ दस लग रही है खाने में ब्यहँदी टेस्टी है आप इसको ग्रीन चैट्णी के साथ सॉस के साथ खा सकते हो और अब आप इसको बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हो आप भी ट्राइ कीजिएगा अपना फीड़ वेग में जरूर बताईएगा कोई भी डाउट हो कमेंट करके पूछ सकते हो हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद